गुड मॉर्निंग बच्चो आज हम कक्षा छट्वी का पार्ट बारा बीजी वेंजक पढ़ने वाले हैं बच्चो बीजी वेंजक को जब हम पढ़ेंगे तब सबसे अधिक बार जो हम सुनेंगे शब्द वो है चर और अचर संख्या तो आईए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि चर और अचर संख्या होती क्या है यहाँ पर बच्चो आपको एक रस्सी दिखाई दे रही होगी जिसकी लंबाई हमें पता नहीं है इस रस्सी को हम चार बराबर फोल्ड करके यदि इस वरगाकार डिब्बे के चारो तरफ लपेट दें तो लपेटने के पश्चार इतनी रस्सी शेश बच जा रही है बच्चो जब इस शेश भाग को मैंने स्केल से ना पा तो इसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर मुझे प्राप्त हुई अब बच्चो यहाँ पर जो शेश रस्सी की लंबाई है वह 14 सेंटीमीटर है इसका जो मान है वो बच्चो निश्चित है इसलिए 14 को हम क्या कहेंगे बच्चो अचर संख्या कहेंगे इसके विपरीत बच्चो यदि हम इस डिब्वे के जो भुजाएं हैं उसकी लंबाई को बच्चो यदि हम L माने क्योंकि हमें इसकी भुजा की मात नहीं पता है तो यदि बच्चो हम इसे L मान ले तो चूकी यहाँ पर चार भुजाएं हैं तो इसका यदि हम इस पूरी रस्टी का यदि हमें लंबाई ग्याद करना है तो हम L को किस से गुणा करेंगे बच्चो चार से गुणा करेंगे क्योंकि इस वर्गाकार डिबबे की चार भुजाएं हैं और एक वर्ग में सारी भुजाएं बराबर होती हैं इस डिबबे के चारो तरफ जो रस्टी है बच्चो इसका जो नाप होगा वो चार गुडित L यानि की चार L होगा और इतनी शेश रस्टी की लंबाई हमें प् स्टी इस राप्त होगा वह होगा चार L धन 14 तो इस प्रकार से बच्चो आपने देखा कि किस प्रकार से 14 जो कि एक अचर राशी है और L जो कि एक चर राशी है इन दोनों में ही संक्रियाओं का उप्योग करके हमने लाख किया है यहाँ पर बच्चो जो BGA वेंजक आपको दिखाई दे रहा है 4L धन 14 यहाँ पर जो 4L है वह इस BGA वेंजक का पहला पद है और जो धन के बाद आपको 14 दिखाई दे रहा है वह इस BGA वेंजक का दुईतिय पद है तो इस प्रकार से बच्चो BGA वेंजक में बहुत सारे पद हमको प्राप्त हो सकते हैं आईए हम इससे संबंधित एक और गतिविधी देखते हैं मान लीजे बच्चों यहाँ पर आपको इस डिब्बे के अंदर बहुत सारी मोतियां दिखाई दे रही है और मुझे भी नहीं पता कि इस डिब्बे के अंदर कितनी मोतियां है तो मोतियों की जो संख्या है वो अग्यात है एक अग्यात राशी है मोतियों की संख्या इसे बच्चों हम बीजी वेंजग के अंतरगत किसी भी अंग्रेजी के अल्फाबेट ABC, XYZ या हिंदी वर्णमाला के किसी भी अक्षर से इसे दर्शा सकते हैं मान लीजे हम इसे इस डिब्बे में मोतियों की संख्या को X से दर्शाते हैं मान लीजे बच्चों इस डिब्बे में मैं दो मोति और जोड़ दूँ दो मोति को यदि इस डिब्बे में मैं और जोड़ दूँ तो अब जो बीजी ए वेंजग है वह बन जाएगा X धन दो इसी प्रकार बच्चो यदि इस डिब्बे से मैं पांच मोतियां निकाल लूँ तो हमारा बीजिये विंजग अब क्या बन जाएगा बच्चो? एक्स रिण पांच इसी प्रकार बच्चो यदि इस डिब्बे की मोतियों को मैं आधा कर दूँ इस डिब्बे की मोतियों को यदि मैं आधा बाहर निकाल दूँ तो क्या हो जाएगा? मान लीजिये इसमें से आधे मोतियों को मैंने बाहर निकाल दिया तो अब कौन सा बीजिये विंजग बन जाएगा? एक्स भागित दो यहाँ पर बच्चो हमने यह जो डिब्बा है इसमें मोतियों की संख्या हमने एक्स मानी थी और मान लीजिये ऐसा ही एक और डिब्बा हम यहाँ पर साथ में इसके रखें तो इसमें इन दोनों में मोतियों की जो संख्या होगी वो कितनी हो जाएगी बच्चो? एक्स धन एक्स यानी की दो एक्स बच्चो जिस प्रकार से यहाँ पर मैंने मोतियों की सहायता से बीजिये विंजग की अवधार्णा को आपको सपष्ट किया उसी प्रकार बच्चों आप घर पर भी ऐसे ही चीजों के द्वारा जैसे मटर, पत्तियां, लकडियां, पत्थर ऐसे कई सारे उधारणों से आप भी BGA विंजक से सम्बंधित अवधार्णाओं को घर पर ही बैठे खेल खेल कर स्पष्ट कर सकते हैं तो बच्चों आपने अभी अभी जो गतिविधियां देखी उससे आपको क्या समझ में आया कि BGA क्या होते हैं दूसरे शब्दों में यदि मैं बच्चों कहूं तो जो चर राशी होती है उसे ही हम गडित की भाशा में चरांक भी कहते हैं और जो अचर राशी होती हैं जैसे संख्याएं उन्हें हम बच्चों इस्थीरांक कहते हैं तो चरांक एवं इस्थीरांक से बना हुआ व्यंजक ही BGA व्यंजक कहलाता है तो बच्चों यहाँ पर मैं आपको कुछ BGA व्यंजक बना कर दिखाती हूं अलग-अलग संक्रियाओं से मान लीजिए चर राशी X है और अचर राशी 9 है आईए इन चर और अचर राशीयों के बीच हम धन, रेण, गुड़ा और भाग की संक्रिया लिख कर अलग-अलग BGA व्यंजक बनाते हैं आईए सबसे पहले हम जोड के साथ BGA व्यंजक का निर्मान करते हैं X धन 9 इसी प्रकार बच्चों जब घटाने के संक्रिया के साथ हम BGA व्यंजक का निर्मान करेंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें X रेण 9 इसी प्रकार बच्चों गुड़ा यदी करना है हमें तो X गुड़ित 9 यानि की हमें उत्तर प्राप्त होगा 9X और इसी प्रकार बच्चो भाग की संक्रिया यदि हम इन चर और अचर राशी के बीच करनी है तो हमें प्राप्त होगा X भागित 9 तो इस प्रकार से बच्चो जब किसी चर राशी और अचर राशी के बीच हम जोड़ने, घटाने, गुणा करने और भाग करने की संक्रिया को करते हैं, तो हमें अलग प्रकार की एक संख्या मिलती है और उसे ही हम B.G.A. वेंजक कहते हैं. अब बच्चो आईए हम जानते हैं कि B.G.A. वेंजक के प्रकार क्या क्या होते हैं. बच्चो जैसा कि अभी मैंने आपको B.G.A. वेंजक के पदों की संख्या के आधार पर एक पदी, द्वी पदी, त्री पदी, एवं बहु पदी आधी नामों से जाना जाता है. आईए हम इनके कुछ उधारण देखते हैं. एक पदी वेंजक बच्चो आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि ऐसे B.G.A. वेंजक जिनमें केवल एक ही पद हो. जैसा कि आप उधारण में देख पा रहे हैं. तीन एकस वाई. तो यहाँ पर बच्चो आपको एक ही पद दिकाई दे रहा है जो की है 3XY. तो यह एक पदी B.G.A. वेंजक का उधारण हुआ. इसी प्रकार बच्चो द्वी पदी वेंजक ऐसा B.G.A. वेंजक है जिसमें 2 पद होते हैं. जैसा कि आप उधारण में देख सकते हैं 3X धन 4. यहाँ पर 3X जो है वो पहला पद है और 4 जो है व होते हैं. यहाँ आप उधारण के रूप में देख पा रहे हैं. X का घाद 2, धन 5X, धन 6. यहाँ पर बच्चो आपको साफ साफ दिखाई दे रहे हैं 3 पद जिसमें से पहला पद है X का घाद 2, दूसरा पद है 5X और तीसरा पद है 6. और इन तीनों के ही बीच जोड़ने क संक्रिया की गई है. इसी प्रकार बच्चो ऐसे बीजिये वेंजक जिसमें पदों की जो संक्या है वो या तो तीन हो या तीन से अधिक हो उन्हें हम बच्चो बहु पदिये बीजिये वेंजक भी कहते हैं. क्योंकि बहु पदिये आपको नाम से ही स्पष्ट हो रहा होगा बहु यानि बहुत सारे और पदी यानि पद, तो जिस भी बीजिय वेंजक में बहुत सारे पद होते हैं, उन्हें हम बहु पदी ये बीजिय वेंजक भी कहते हैं. तो आईए बच्चों हम ऐसे BGA वेंजक यहाँ पर देखते हैं जिन में हम पदों की संख्या की जाच यहाँ पर करेंगे अब बच्चो पदों की संख्या की जाच यदी हमें करनी है तो उसका सबसे अच्छा तरीका है कि किसी भी बीजी ये विंजक में अलग अलग चरांग एवं इस्थीरांग के बीच जितने बार धन और रिण का चिन्ह का उपयोग होता है बीजी विंजक में पदों की जो संख कितनी बार हो रही है एक बार यानि इसमें पदों की जो संख्या होगी वो उससे एक अधिक होगी यानि एक धन एक यानि की दो इसी प्रकार बच्चो द्विती उधारण में देखिए 2x प्लस 3xy प्लस z यहाँ पर बच्चो यदि हम जोडने की संख्या देखे तो कितनी ब 3 इसी प्रकार बच्चो आप तीसरा उधारण देखिए जो की है 8x यहाँ पर बच्चो आपको कोई भी संख्या होती हुई दिखाई नहीं दे रही है जैसे जोडने या घटाने की संख्या आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है यानि यहाँ पर संख्या कितनी हो र गिन सकते हैं, आईए अब हम बीजिय विंजक में पद कैसे कैसे होते हैं यह जानते हैं, बीजिय विंजक में बच्चों दो प्रकार के पद होते हैं, एक होते हैं सजातिय पद और एक होते हैं विजातिय पद, आईए जानते हैं कि सजातिय और विजातिय पद में क्या आंतर है ऐसे समस्त पद जिन में चरांक या बीजांक वाला भाग समान होता है सजातिय पद कहलाता है जैसा कि बच्चों आप उधारण में देख पा रहे हैं यहाँ पर 2x, 2 बटे 3x और 18x इन तीनों ही उधारण में यदि हम देखें तो जो चर राशी वो है x और तीनों में ही समा दान चर राशी हमें दिखाई दे रही है तो ऐसे bg avenger को को हम कहते हैं कि यह x के सजातिय पद है इसी प्रकार बच्चों विजातिय पद ऐसे समश्त पद जिन में चरांक या बीजांक वाला भाग समान नहीं होता है अलग-अलग होता है ऐसे पदों को हम विजातिय पद कह जैसा कि आप उधारण में देख पा रहे हैं 3X, 4Y, 5Z, यहाँ पर यदि हम देखे तो तीनों में ही चर अलग-अलग है, पहले उधारण में X है, दूसरे उधारण में Y और तीसरे उधारण में Z है, तो इस प्रकार से बच्चों पदों को दो तरह से यहाँ पर हम जानते हैं एक है सजातिय पद और एक है विजातिय पद, बच्चों आज हमने जाना कि एक BGA विंजक होता क्या है, चर राशी क्या होती है, एक BGA विंजक में कितने प्रकार के पद होते हैं, और BGA विंजकों में पदों की गर्णा हम किस प्रकार से करते हैं, तो आईए इसी से अधित ग्रहकारिय हम देखते हैं, पहला प्रश्न है बच्चों, एक पदिये व्यंजक के पांच उधारण आपको लिखने हैं, आप अपने मन से किसी भी चर राशी का प्रयोग करते हुए एक पदिये व्यंजक उधारण के रूप में लिख सकते हैं, उसी प्रकार बच्चो प्रश्न दो है द्वी पदिय व्यंजक के पांच उधारण लिखे आपको दो पद वाले बीजिय व्यंजक अपने मन से लिखने हैं उसमें आप किसी भी चर राशी का प्रयोग कर सकते हैं इसी प्रकार बच्चो आखरी जो प्रश्न है वो है दिये गए व्यंजकों में से सजातिय व्यंजक पर गोला लगाईए ऐसे जितने भी व्यंजक है जिसमें सजातिय पद हमें दिखाई दे रहे हैं किसके सजातिय पद? ल, M, N के सजातिय पद हमें दिये हुए व्यंजकों में से ढूंड कर उसे गोला लगाना है तो दिये हुए पद है बच्चो 6L, 5MN, L, MN, 2L और आखरी पद है रिण 6LN इसमें से आपको बच्चो L, M, N के सजातिय पद को ढूंड कर गोला उसमें लगाना है तो बच्चो BGA विंजक एक बहुत ही महत्तुपूर्ण टॉपिक है जो आपको आगे की कक्षाओं में भी उपयोगी सिद्ध होगा इसे अच्छी तरह से समझिए अपने आसपास ऐसे अनेक उधारन देखिए जहां पर आपको BGA विंजक से संबंधित राशिया दिखाई देती है अगली कक्षा में हम फिर से एक नए अध्याय के साथ दुबारा मिलेंगे तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद